हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। कैसे आप सब? स्वागत है आपका फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। और आज हम स्टार्ट करेंगे ratio and proportion का फिफ्थ लेक्चर, जिसमें मैं आपको बताने वाला हूँ सब तरह के प्रोपोर्शनल्स के बारे में। प्रोपोर्शनल का मतलब जैसे आपने सुना होगा, mean propotional निकालना, third propotional निकालना, fourth propotional निकालना, और भी तरह तरह के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं इस कंसेप्ट के ऊपर। आज मैं आपको सारे के सारे क्वेश्चंस तो करवाऊँ करवाऊँगा, साथ में जिन बच्चों को जो कैलकुलेशन टफ लगती है आज के बाद वो सारी की सारी कैलकुलेशन आपको इजी लगेगी। ठीक है, मैं कोई भी टफ कैलकुलेशन नहीं कराऊंगा। जो भी टफ क्वेश्चन आपको लगते थे आज के लेक्चर को देखने के बाद आपको वो क्वेश्चन भी टफ नहीं लगेंगे, वो बहुत आसान क्वेश्चन आपको लगेंगे। जो प्रोपोर्शनल्स के अंदर सबसे टफ क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, जो आपको टफ लगते हैं, मेरा कहने का ये मतलब है, वो सारे के सारे क्वेश्चन मैं ईजी बना दूंगा। ठीक है, तो पहले मैं आपको डेफिनेशन बताता हूँ सबकी। देखो, ये हम तीन तरह के कंसेप्ट आज के लेक्चर में क्लियर करेंगे, mean propotional, third propotional और fourth propotional. पहले मैं इनको हिंदी में ट्रांसलेट कर देता हूँ हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए। mean propotional को बोलते हैं मध्यानुपाती, इसको बोलेंगे हम मध्यानुपाती। third propotional को हम बोलेंगे तृतीयानुपाती, तृतीयानुपाती, और fourth propotional को हम बोलते हैं हिंदी में चतुर्थानुपाती, चतुर्थानुपाती। अब मैं आपको बताता हूँ कि सबका मतलब क्या होता है और किन्हीं दो नंबर के बीच में आपको mean propotional निकालना हो, third propotional निकालना हो तो हम कैसे निकालते हैं। देखो, सबसे पहले इन सभी डेफिनेशंस को करने से पहले आपको एक चीज़ पता होनी चाहिए ratio में, continued proportion. Continued proportion, continued proportion का हिंदी में मतलब होता है निरंतर अनुपात, निरंतर अनुपात, निरंतर अनुपात। जैसे कि मैं ये कहूँ कि मान लो ए एक्स और B are in continued proportion, are in continued proportion, तो इसका मतलब ये होता है, ये डेफिनेशन है, ठीक है, इसका मतलब ये होता है कि ए का जो एक्स के साथ ratio है वही ratio एक्स का किसके साथ है, बी के साथ है। कंटिन्यूड Proportion का मतलब जस्ट ये होता है कि इन दोनों का ratio इक्वल है इन दोनों के ratio के, यानी कि ए बाई एक्स इक्वल है किसके, एक्स बाई बी के। तो अगर आपसे कंटिन्यूड Proportion में दे दे और कहे एक्स की वैल्यू निकालो, तो यहाँ से एक्स स्क्वायर किसके इक्वल होगा आपका, ए बी, तो एक्स कितना आ जाएगा, under root of A B. तो ये क्या है, कंटिन्यूड Proportion की डेफिनेशन है। ठीक है, अब मैं आपको बताता हूँ एक एक करके तीनों का मतलब। सबसे पहले आता है mean propotional. Mean propotional between, mean propotional को हम शॉर्ट फॉर्म में एमपी लिखेंगे। Mean proportional between A and B. आपको दो नंबर क्वेश्चन में गिवन होंगे, जैसे 30 और 40, और उनके बीच का आपको क्या निकालना होगा, mean propotional निकालना होगा। तो इसकी डेफिनेशन क्या होती है, mean proportional between A and B. मैं मान लेता हूँ एक्स क्या है, let X be the mean proportional between A and B. अगर मान लो एक्स इनके बीच का mean propotional है, ये X क्या है, ए और बी के बीच में है, mean propotional है। इसका मतलब ये होता है कि जो ए एक्स बी है, जो ए एक्स और बी है, ये किस में है, आर इन कंटिन्यूड Proportion. ये किस में होंगे, कंटिन्यूड Proportion. और ऊपर मैंने अभी डेफिनेशन बताई कंटिन्यूड Proportion की, क्या होती है, ए अपॉन एक्स ये इक्वल होता है एक्स अपॉन बी के। तो यानी कि एक्स की वैल्यू यहाँ से कितनी आ जाएगी, अंडर रूट ए बी। तो यानी अगर आपको दो नंबर के बीच का mean propotional निकालना हो तो आप क्या करोगे, दोनों नंबर की मल्टीप्लाई करके और उसका क्या निकाल देना, स्क्वायर रूट निकाल देना, ठीक है। क्या निकालना है आपको, स्क्वायर रूट निकालना है। जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूँ आपको, जैसे आपको निकालना हो mean propotional, mean propotional between 12 and 3। अगर आपको पेपर में क्वेश्चन आए कि 12 और 3 के बीच का mean propotional निकालो तो आप क्या करोगे बताओ, mean propotional क्या होगा, 12 और 3 की मल्टीप्लाई करके और इसका क्या निकाल दो, स्क्वायर रूट। तो आंसर कितना आएगा आपका, 6। 6 क्या है आपका, 12 और 3 के बीच का mean propotional है, ठीक है, ये मतलब है। सेकंड आपका आता है third propotional. Third propotional देखो नाम से क्लियर है, third propotional का मतलब जैसे मान लो आपसे कहा जाएगा टीपी, शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूँ मैं, third proportional between A and B, दो नंबर आपको दिए होंगे और उनका आपको क्या निकालना है, third propotional. इसके नाम से क्लियर है कि third propotional यानी कि ये थर्ड नंबर पे आएगा। मैं मान लेता हूँ एक्स क्या है, third Proportion है, let x be the third proportional between A and B. तो ये तीन नंबर किस में होंगे आपके, कंटिन्यूड Proportion में होंगे। ये तीन नंबर क्या होंगे आपके, कंटिन्यूड Proportion. और कंटिन्यूड Proportion का मतलब क्या होता है, पहले दो का ratio इक्वल है लास्ट के दो का ratio, यानी कि ए बाय बी ये इक्वल है किसके, बी बाय एक्स के। तो यहाँ से मेरे को बताओ ए एक्स किसके इक्वल आएगा, बी स्क्वायर। तो एक्स किसके इक्वल आएगा आपका, बी स्क्वायर बाय में ए। तो अगर एक्स ए और बी के बीच का third propotional है तो उसका जो आंसर होगा वो क्या होगा, x equal to B square upon में ए। बी स्क्वायर का मतलब यहाँ पे बी कौन सा नंबर है, सेकंड नंबर, यानी कि आपको सेकंड नंबर का स्क्वायर कर देना है और उसको फर्स्ट से क्या कर देना, डिवाइड। तो वो क्या निकल आएगा, उन दोनों नंबर के बीच का third propotional निकल आएगा, ठीक है, तृतीय अनुपाती। जैसे मान लो मैं एग्जांपल देके आपको समझाता हूँ, पेपर में क्वेश्चन ऐसा आएगा, find the, find the third proportional, third proportional between 8 and 12। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा इतना सा कि 8 और 12 के बीच का third propotional बताओ। तो मैंने अभी आपको बताया third propotional क्या होता है, सेकंड वाले नंबर का क्या कर दो, स्क्वायर कर दो और फर्स्ट से क्या कर दो, डिवाइड कर दो। तो 144 डिवाइड बाय 8, तो कितना आ जाएगा, 8 वन जा और 8 8 जा, तो 18 इस क्वेश्चन का क्या आ जाएगा आंसर। तो बस आपको डेफिनेशन याद रखनी है और मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ, और फिर जितने भी प्रीवियस ईयर के अंदर क्वेश्चन आए हुए हैं, अलग-अलग तरह के क्वेश्चन बनते हैं, वो सारे मैं आपको करवाऊंगा, ठीक है। तो ये है third propotional का फॉर्मूला, क्या होगा, सेकंड का स्क्वायर अपॉन में फर्स्ट। लास्ट आता है आपका fourth proportional.
Fourth proportional चतुर्थानुपाती, fourth proportional between A and B, sorry between A B and C, fourth proportional of, of लिखाएगा, बिटवीन की जगह क्या कर लो आप, ऑफ कर लो। इनका क्या निकालना है आपको, फोर्थ प्रोपोर्शनल, नाम से ही क्लियर है, fourth proportional A B C चौथे नंबर पे आएगा ये, ठीक है, चौथे नंबर पे आएगा। तो इसका मतलब सीधा सीधा क्या हुआ कि ये चारों नंबर किस में है, Proportion में है। Proportion का मतलब क्या होता है, पहले दो का ratio इक्वल होगा लास्ट के दो का ratio, तो यानी कि ए एक्स यहाँ से किस, किसके इक्वल आएगा, बी सी के, तो एक्स यहाँ से क्या आ जाएगा आपका, बी सी अपॉन में ए। याद नहीं रखना आपको कुछ भी, याद रहते तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज बेसिक मेथड से तो आप पेपर में कर ही सकते हो। यानी फोर्थ प्रोपोर्शनल क्या होता है, सेकंड और थर्ड की मल्टीप्लिकेशन अपॉन में फर्स्ट नंबर, अपॉन में फर्स्ट नंबर, यही फोर्थ प्रोपोर्शनल का फॉर्मूला है। जैसे मैं एक एग्जाम्पल दे देता हूँ, हर एक का मैं एग्जाम्पल जरूर दूंगा आपको। जैसे मान लो आपसे पेपर में कहा गया फाइंड फोर्थ प्रोपोर्शनल, चतुर्थानुपाती ज्ञात करो किसका, ऑफ ट्वेल्व ट्वेंटी फोर थर्टी का। आपको ट्वेल्व, ट्वेंटी फोर और थर्टी का फोर्थ प्रोपोर्शनल ज्ञात करना है। तो फोर्थ प्रोपोर्शनल मैं मान लेता हूँ एक्स है, तो फिर मेरे को बताओ ये चारों नंबर किस में हो जाएंगे आपके, Proportion में हो जाएंगे, समानुपात में हो जाएंगे, Proportion, ठीक है, Proportion समानुपात में हो गए। और समानुपात का क्या मतलब होता है कि पहले दो का जो ratio है वही लास्ट के दो नंबर का ratio होगा, यानी कि ट्वेल्व बाय ट्वेंटी फोर इक्वल होगा ट्वेंटी बाय एक्स के। तो ये कितना आ गया आपका, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई फोर्टी, एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी फोर्टी, और फोर्टी ही इस क्वेश्चन का क्या है, आंसर है। तो इस तरीके से आप mean propotional निकाल सकते हो, third proportional निकाल सकते हो और फोर्थ प्रोपोर्शनल निकाल सकते हो, ठीक है। अब मैं प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चन इसके ऊपर बनते हैं, बने हैं, मैं वो सारे के सारे आपको करवा रहा हूँ। देखो क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है what is the fourth proportional of eighteen, twenty four and thirty. अभी मैंने बताया फोर्थ प्रोपोर्शनल का फॉर्मूला क्या होता है। मैं मान लेता हूँ एक्स इनका क्या है, फोर्थ प्रोपोर्शनल है, ठीक है, एक्स है। तो फोर्थ प्रोपोर्शनल का मतलब क्या होता है, देखो पहले दो का ratio ये इक्वल है क्या, लास्ट के दो का ratio, यानी कि ये चारों नंबर किस में है, Proportion में। सिक्स पे काट दो, सिक्स थ्री जा, सिक्स फोर जा, थ्री टेन जा, तो एक्स की वैल्यू यहाँ से कितनी आएगी फोर्टी। कोई रट्टा नहीं मारना, कोई शॉर्ट ट्रिक नहीं सीखनी, बिल्कुल बेसिक मेथड अपनाओ, तीन चार सेकंड पाँच सेकंड के अंदर क्वेश्चन का आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। फोर्थ प्रोपोर्शनल निकालने का सबसे ईजी मेथड है। अच्छा, इसको अगर मान लो कोई इंटेलिजेंट बच्चा है, वो करना चाहता है बिना कॉपी पेन के, तो वो ऐसे भी कर सकता है, एटीन, ट्वेंटी फोर, थर्टी और फोर्थ प्रोपोर्शनल आपने क्या मान लिया, एक्स मान लिया। अभी मैंने क्या बताया कि ये चारों नंबर Proportion में है। Proportion का मतलब इन दोनों नंबर का जो ratio होगा वही इन दोनों नंबर का होगा। अच्छा, इन दोनों नंबर का ratio कितना है बताओ, थ्री ratio फोर, तो इनका भी ratio कितना होगा, थ्री ratio फोर ही होगा। आप कहोगे सर थ्री की वैल्यू थर्टी तो फोर की वैल्यू कितनी होगी, फोर्टी, और फोर्टी ही इस क्वेश्चन का क्या है आंसर है। देखो आप ऐसे भी निकाल सकते हो, ठीक है, बट ये मेथड उन बच्चों के लिए है जिनकी कैलकुलेशन बहुत अच्छी है, जिनको Mathematics के बारे में कुछ पता है, जिसने मेरे परसेंटेज के लेक्चर देखे हैं, ratio के बेसिक लेक्चर देखे हैं चारों, ठीक है, वो ऐसे भी सोच सकता है। अदरवाइज ये फिर मेथड सभी बच्चों के लिए यूजफुल है ही।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, fourth propotional निकालना है आपको, x माइनस वाई का हो, x square minus y square, x plus y और x माइनस वाई, ये x माइनस वाई कर लेना, ठीक है। इनका आपको क्या निकालना है, fourth propotional. तो मैंने अभी बताया fourth propotional के लिए क्या करते हैं, x square minus y square, x plus y, x minus y और fourth propotional. अब की बार x मत मानना क्योंकि x तो क्वेश्चन में है ना, इसको क्या मान लो आप, q मान लो। Q मान लेते हैं हम, क्या है, fourth propotional है। तो मुझे बताओ पहले दो नंबर का ratio लास्ट के दो नंबर के ratio के इक्वल होता है? बिल्कुल होता है। पहले दो नंबर का ratio आप बिल्कुल बेसिक मेथड से किया करो, कोई शॉर्टकट की तरफ मत जाओ। और लास्ट के दो नंबर का ratio आप बताओ x square minus y square क्या होता है, x minus y x plus y, x plus y cut जाएगा तो क्या बचेगा, x माइनस वाई बच गया। X माइनस वाई से x माइनस वाई कट गया तो q कितना आ गया आपका बताओ, वन। तो fourth propotional आपका कितना आ गया, वन आ गया। तो बिल्कुल आसान सा था क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, आपको क्या निकालना है, mean proportional between six and twenty four. मैंने बताया था दो नंबर के mean propotional अगर बीच का निकालना हो अपने को तो क्या करते हैं हम, दोनों नंबर की मल्टीप्लाई करके और उसका क्या निकाल देते हैं, स्क्वायर रूट। यानी कि 144 का स्क्वायर रूट कितना होता है, 12। 12 इस क्वेश्चन का क्या है, आंसर है। ये तो है बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन। देखो नेक्स्ट में क्या कहता है, third propotional निकालना है। Third propotional इन दोनों नंबरों का, इन दोनों नंबरों का, और आपको मैंने बताया था third propotional निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, सेकंड नंबर का क्या कर दो आप, स्क्वायर कर दो और डिवाइड कर दो किससे, फर्स्ट नंबर से। तो देखो सेकंड नंबर क्या है यहाँ पे, ए माइनस बी, यानी इसका तो क्या कर दो, स्क्वायर कर दो। फर्स्ट नंबर क्या है आपका, a square minus b square, इससे क्या कर दो, डिवाइड। ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है बताओ, a minus b into a minus b, और a square minus b square का फॉर्मूला क्या होता है, a minus b into a plus b. ये टर्म हो जाएगी कैंसिल, क्या बच गया answer, a minus b upon a plus b, और यही इस क्वेश्चन का क्या है आपका आंसर है, सी ऑप्शन आ जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है देखो, the mean proportional between 45 and a certain number is 3 times the mean proportional between 5 and 22, find the number. यानी कि आपको कह रखा है mean propotional, एक तो 45 है, एक कोई सर्टेन नंबर है, क्या है वो नंबर, मान लो x है, उनके बीच का जो mean propotional है ना वो तीन गुना है किसका, mean proportional between 5 and 22 का। तो नंबर बताओ, x की वैल्यू बताओ। तो बहुत आसान है, मेरे को बताओ इनके बीच का जो mean propotional होता है वो कितना होता है, 45x का क्या कर दो आप, स्क्वायर रूट कर दो। ये mean propotional तीन गुना है, थ्री टाइम्स है, किसका मीन, 5 और 22 के mean propotional का। तो 5 और 22 का mean propotional ये होता है और इसका तीन गुना है। तो बताओ हो गया क्वेश्चन सोल्व। अब दोनों तरफ क्या कर दो, स्क्वायर कर दो। स्क्वायर करोगे यहाँ से स्क्वायर रूट खत्म, थ्री का स्क्वायर नाइन और यहाँ से स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा खत्म, और क्वेश्चन हो गया खत्म। नाइन फाइव जा कितना आ गया फोर्टी फाइव, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई सीधी देखो ट्वेंटी टू आ गई, ठीक है। कोई कैलकुलेशन नहीं है, कुछ नहीं है, सिंपल मैंने एक्स की वैल्यू को निकाल के आपको दिखा दिया।
नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस तरह के क्वेश्चन अब आने वाले हर क्वेश्चन के अंदर ये वाला कंसेप्ट यूज होगा, ठीक है। मैं इसके आपको दो तीन मेथड बताऊंगा, हर बच्चे को तीनों के तीनों मेथड मेरा प्रॉमिस है समझ आएंगे। और यही क्वेश्चन वो है जो बच्चों को सबसे ज़्यादा टफ लगता है। अब देखो मैं इसको बहुत आसान तरीके से आपको समझाता हूँ। इसमें यह कहता है what number should be added to each of the number six, seven, fifteen and seventeen so that the resulting numbers are in proportion. यानी कि छः, सात, पंद्रह और सत्रह, इन चारों में क्या नंबर मैं ऐड करूं, एक नंबर ऐड करना है मेरे को इन चारों टर्म में, जिससे कि जो नए नंबर बन के आएंगे वो किस में हो जाए, समानुपात में हो जाए, वो किस में हो जाए, Proportion में हो जाए। मैं मान लेता हूँ मैं चारों में एक्स एक्स ऐड कर देता हूँ, चारों में मैंने एक्स ऐड कर दिया। पहले मैं बेसिक मेथड समझा रहा हूँ, ठीक है, क्वेश्चन का मीनिंग क्या है। ये कहता है कि x ऐड करने के बाद जो ये चारों नंबर हो गए ना, ये किस में हो गए, Proportion में। और Proportion का मतलब क्या होता है, पहले दो का ratio इक्वल है लास्ट के दो के ratio के। तो बताओ यहाँ से अगर आपको कोई कहे कि x की वैल्यू निकालो तो क्या आप x की वैल्यू नहीं निकाल सकते? बहुत आसान है निकालना। करो x की वैल्यू कैसे निकालोगे, देखो 17 से मल्टीप्लाई करो इसको, ये आ गया आपका 17x, और फिर x से करोगे तो 6x प्लस में x स्क्वायर। यानी कि क्वेश्चन ऐसा नहीं है जिसको सोल्व ना किया जा सके, क्वेश्चन तो सोल्व होगा ही होगा, ठीक है। 15 से मल्टीप्लाई करो प्लस के 15x, x से करोगे प्लस के 7x प्लस में x स्क्वायर, दोनों तरफ x स्क्वायर से x स्क्वायर कट के ये 23x और ये 22x, तो यहाँ बच जाएंगे x और यहाँ कितना बच जाएगा आपका 3। x की वैल्यू कितनी आ गई 3। इसका मतलब है अगर मैं हर एक टर्म में तीन तीन ऐड कर दूंगा तो ये चारों नंबर जो नए नंबर आएंगे वो किस में बन जाएंगे, Proportion में। देखें वेरीफाई करके, तीन तीन ऐड करो, छः और तीन नौ, सात और तीन कितना होएगा दस, पंद्रह और तीन कितना होएगा अठारह, और सत्रह और तीन कितना होएगा बीस। इसका मतलब ये है कि इन दो का ratio और इन दो का ratio क्या होएगा, बराबर होएगा। बताओ हो रहा है बराबर, टू पे काट दो, हो गया ना बराबर nine by ten, nine by ten. तो इस क्वेश्चन का मतलब तो ये था कि आप x की ऐसी वैल्यू बताओ जो इन चारों संख्याओं में जोड़ने पे ये चारों की चारों संख्याएं किस में हो जाए, Proportion में, समानुपात में हो जाए। ये तो इसका बेसिक मेथड है। इसका सेकंड मेथड देख लो, सेकंड मेथड क्या है इसी क्वेश्चन को करने का। सेकंड मेथड आपको मैं बताता हूँ। वैल्यू x की निकालनी है, लेकिन x की वैल्यू निकालने के मेरे पास बहुत सारे तरीके हैं, मैं आपको सारे समझाऊंगा आज। देखो आपने क्या कहा, six plus x upon seven plus x ये इक्वल है fifteen plus x upon seventeen plus x. मैं डायरेक्ट क्रॉस मल्टीप्लाई करने की बजाय यहाँ पे क्या लगा देता हूँ, सी एन डी लगा देता हूँ। सी एन डी क्या होता है, componendo and dividendo. Componendo and dividendo जिस बच्चे को नहीं पता मैं समझा देता हूँ। जैसे अगर दो ratio इक्वल है, ए बाई बी इक्वल है सी बाई डी, तो सी एन डी क्या कहता है कि आप A plus B upon A minus B रख दो और यहाँ क्या लिख दो, C plus D upon C minus D, यानी कि न्यूमिरेटर ऊपर नीचे लिख दो और ऊपर न्यूमिरेटर को ऐड कर दो, नीचे डिनोमिनेटर को, सॉरी डिनोमिनेटर को ऐड करो और यहाँ पे डिनोमिनेटर को क्या कर दो, माइनस। अब मुझे बताओ ये, ये कितना हो जाएगा सी एन डी लगाने के बाद, six plus x और ये सिक्स प्लस एक्स नीचे भी लिख दो, ऊपर सेवन प्लस एक्स को प्लस कर दो और नीचे क्या कर दो, इसको माइनस कर दो। तो बताओ हो गया क्वेश्चन। ऐसे ही यहाँ पे ऊपर तो क्या हो जाएगा, ये सेवनटीन प्लस एक्स प्लस में हो जाएगा और नीचे माइनस के सेवनटीन माइनस के एक्स। देखो नीचे से एक्स कट गया, six plus seven thirteen plus के टू एक्स डिवाइड बाई कितना आ गया आपका माइनस वन, और यहाँ पे आपका कितना आएगा थर्टी टू प्लस में टू एक्स और डिवाइड बाई कितना आएगा आपका माइनस के टू, माइनस से माइनस कट गया, टू से मल्टीप्लाई कर दो, फोर एक्स प्लस में twenty six equal to thirty two plus में टू एक्स। तो देखो यहाँ से टू एक्स की वैल्यू कितनी आ गई सिक्स और एक्स की वैल्यू कितनी आएगी आपकी थ्री, सॉरी एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहाँ से आपकी थ्री आ गई, एक्स की वैल्यू थ्री आ गई और यही देखो थ्री यहाँ से आया था, यही थ्री यहाँ से। तो सी एन डी लगा के भी आप इस क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हो, लेकिन देखो दोनों मेथड क्या है, लेंदी हो रहे हैं, ये डायरेक्ट मेथड किया है, ये भी थोड़ा लेंदी है, सी एन डी लगाओगे तब भी थोड़ा लेंदी पड़ेगा। अब मैं इसको आपको तीसरे मेथड से कराता हूँ। देखो थर्ड मेथड, मैं सारे मेथड सिखा देता हूँ, जो बच्चा जिस मेथड से करना चाहे फिर वो उससे कर सकता है। देखो चार संख्याएँ क्या थी, six seven fifteen seventeen, six seven fifteen और सेवनटीन, चारों में क्या क्या जोड़े, मैं कहता हूँ x जोड़े, यानी कि six plus x upon seven plus x equal हो जाएगा फिर कितने, फिफ्टीन प्लस एक्स और सेवनटीन प्लस एक्स। आप ऑप्शन से सोल्व करो, ऑप्शन देखो आपको क्या क्या दे रखे हैं, छः पाँच चार तीन, छः पाँच चार तीन, ये आपके ऑप्शन है। आप ऑप्शन से पुट करके देख लो कि कौन सी वैल्यू इसको सेटिस्फाई करती है। और अगर आप ये सोचते हो ना कि मुश्किल होगा ऑप्शन से, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होगा, आसान होता है ऑप्शन से, ठीक है। जहाँ पे ऑप्शन का यूज कर सकते हो वो आसान पड़ता है। सिक्स को करके देखोगे आप, देखो सिक्स प्लस सिक्स कितना आएगा ट्वेल्व, और नीचे कितना आएगा थर्टीन, ये आएगा ट्वेल्व बाय थर्टीन, और इसमें सिक्स करोगे तो कितना आएगा आपका ट्वेंटी वन, और ये कितना आएगा आपका ट्वेंटी थ्री। बताओ क्या ये दोनों रेशो इक्वल है? बिल्कुल भी इक्वल नहीं है, ठीक है। फाइव फाइव पुट करके देखोगे तब भी इक्वल नहीं आएगा, फोर से भी इक्वल नहीं आएगा, थ्री पुट करके देखोगे इक्वल आएगा। क्यों? थ्री और सिक्स नाइन, सेवन और थ्री टेन, थ्री पुट करोगे एटीन, थ्री पुट करोगे कितना आएगा ट्वेंटी। देखो ये दोनों रेशो क्या आ गए, इक्वल आ गए ना, टू पे काट दोगे तो नाइन बाई टेन। तो ऑप्शन से भी आप सोल्व कर सकते हो, लेकिन इन क्वेश्चंस को तो आप ऑप्शन से सोल्व कर लोगे, लेकिन आगे जब क्वेश्चन चेंज होके आएगा ना एग्जाम में, वहाँ पे आप ऑप्शंस का यूज ही नहीं कर पाओगे, क्योंकि डायरेक्ट आपसे ये पूछा ही नहीं जाएगा कि क्या नंबर ऐड करें, यानी कि नंबर तो ऐड करना पड़ेगा आपको, बट ऑप्शंस में वो आपको गिवन नहीं होगा, तो फिर वहाँ आप ऑप्शन भी यूज़ नहीं कर पाओगे। तो इसका फोर्थ और लास्ट मेथड मैं आपको बताता हूँ, जो सबसे ज़बरदस्त मेथड है, ये मेथड आपका इस क्वेश्चन को सोल्व कर देगा बहुत आसानी से। फोर्थ मेथड देखो, मैंने क्या कहा, सिक्स सेवन फिफ्टीन और सेवनटीन, इन चारों में क्या ऐड करूं कि ऐड करने के बाद जो चार नए नंबर आएंगे वो किस में बन जाए, Proportion में, समानुपात में बन जाए। आप पहले दोनों का डिफरेंस निकालो, कितना है, एक यूनिट, इन दोनों का डिफरेंस निकालो कितना है, दो यूनिट। इन डिफरेंस का क्या निकाल दिया करो आप, ratio निकाल दिया करो, ठीक है। इन डिफरेंस का आपको ratio निकालना है, ये एक यूनिट ये दो यूनिट, तो एक और दो का ratio कितना होता है, वन ratio टू ही होता है, ठीक है, यानी कि लोएस्ट टर्म में कन्वर्ट कर लो। फिर आपको इसके बाद क्या करना है, देखो इसके बाद आपको क्या करना है, इस सिक्स को सर्कल कर लो या इसके ऊपर मार्क कर दो और इस फिफ्टीन को मार्क कर दो, ठीक है। यहाँ पे आप क्या करोगे, इस वन की मल्टीप्लाई फिफ्टीन से करो, कितनी आ गई फिफ्टीन। इस टू की मल्टीप्लाई इस सिक्स से करो, कितनी आ गई ट्वेल्व। फिफ्टीन में से ट्वेल्व गए कितना थ्री, और इन दोनों ratio का जो डिफरेंस है वो कितना है बताओ, एक यूनिट, यानी कि एक ratio की वैल्यू कितनी आ गई थ्री, और आपको एक ratio की वैल्यू ही निकालनी होती है और वही आपका क्या होता है आंसर। जो एक ratio की वैल्यू आ गई ना वही आपका क्या है आंसर है, यानी कि थ्री थ्री ऐड करने पे ये चारों नंबर प्रोपोर्शनल हो जाएंगे, ठीक है। तो देखो मैंने बहुत आसान तरीका बताया, एक बार और बता देता हूँ इसी क्वेश्चन में सिक्स सेवन फिफ्टीन सेवनटीन, इन दोनों का जो अंतर है वो कितना है एक, इन दोनों का अंतर कितना दो, एक और दो का ratio कितना हो गया दो। अब आपको क्या करना होता है इसके बाद बताओ, अब आपको ये करना है <clears throat> इस सिक्स को और इस फिफ्टीन को छांट लो, ठीक है, पहले और तीसरी टर्म को वन की मल्टीप्लाई इस फिफ्टीन से कर दो और सिक्स की मल्टीप्लाई इस टू से कर दो, दोनों का डिफरेंस ले लो। डिफरेंस समझ गए ना, फिफ्टीन माइनस ट्वेल्व कितना आ गया तीन, और इन दोनों का डिफरेंस कितना है बताओ एक यूनिट, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी है तीन, और जो हमारी एक यूनिट की वैल्यू होगी ना वही इन क्वेश्चंस का क्या होता है हमारा आंसर होता है। तो देखो ये मेथड बड़े बड़े क्वेश्चंस को आगे मैं आपको दिखाऊंगा कि कितनी आसानी से सोल्व कर देगा, ठीक है। जो कैलकुलेशन अगर इसमें होगी भी ना तो बाकी क्वेश्चन के तुलना में जो मैंने आपको फर्स्ट मेथड बताया था उसके कंपैरिजन में आप कम कैलकुलेशन से क्वेश्चंस का आंसर निकाल सकते हो। अब देखो हम क्वेश्चन करते हैं, इसमें कहता है आपको what number should be added to each of the number these so that the resulting numbers are in proportion. क्या क्या ऐड करें इनमें कि जो नए नंबर आएंगे वो Proportion में हो जाए। तो मैं कहता हूँ एक्स ऐड कर देता हूँ मैं, तो बताओ six plus x upon fourteen plus x equal to eighteen plus x equal upon में कितना आएगा थर्टी एट प्लस एक्स। तो बेसिक मेथड से तो इस क्वेश्चन को कोई भी बच्चा सोल्व कर ही देगा, कोई प्रॉब्लम है ही नहीं, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई करके और एक्स की वैल्यू निकाल लेना, एक्स की वैल्यू तो निकल ही जाएगी, लेकिन मैं कहता हूँ मैं इस मेथड से सोल्व नहीं करने वाला। मैं क्या कहता हूँ सिक्स फोर्टीन एटीन थर्टी एट, आप क्या निकालो पहले दोनों नंबर का डिफरेंस निकालो, कितना आ गया एट, इन दो का डिफरेंस निकालो कितना आ गया ट्वेंटी, एट और ट्वेंटी का ratio निकाल दो, ratio का मतलब चार पे काट दो, ये दो बार कटेगा ये पांच बार कटेगा, तो टू ratio फाइव आ गया, टू ratio फाइव आ गया। इसके बाद मैंने क्या बताया, इस फर्स्ट टर्म को और इस third टर्म को अंडरलाइन कर लो आप, ठीक है, सर्कल बना लो, रेक्टेंगल बना लो इसके ऊपर। इस टू की मल्टीप्लाई करो इस एटीन से और इस सिक्स की मल्टीप्लाई करो इस फाइव से, और दोनों का क्या निकाल दो, डिफरेंस निकाल दो। मुझे बताओ अठारह को दो से करोगे छत्तीस, और छः को पाँच से करोगे तीस, दोनों का डिफरेंस कितना आ गया छः। और ये डिफरेंस किसके इक्वल होता है बताओ? डिफरेंस होता है इन दोनों का जो डिफरेंस है कितना, तीन यूनिट। तीन यूनिट की वैल्यू क्वेश्चन में कितनी है, छः। मैंने कहा था जो आंसर होता है वो क्या होता है, एक यूनिट। एक यूनिट की वैल्यू कितनी होगी, दो, और दो ही इस क्वेश्चन का क्या है आपका आंसर। ठीक है, देखो कितना आसान मेथड है ये। अब आप चाहो तो वेरिफिकेशन कर लो, हर एक टर्म में दो जोड़ के देखो, आप दो जोड़ोगे सिक्स कितना हो जाएगा एट, और ये फोर्टीन कितना हो जाएगा सिक्सटीन। दो जोड़ोगे ये कितना हो जाएगा बीस, और ये अड़तीस कितना हो जाएगा चालीस। देखो दोनों का आंसर क्या आ गया, one by two, one by two आ गया ना। तो आप सोचोगे फिर ये मेथड क्यों लगाए, हम तो ऑप्शन से इतनी आसानी से सोल्व कर सकते हैं। अब आगे आने वाले तीन चार क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगा जिसके अंदर आप ऑप्शंस का यूज ही नहीं कर पाओगे। तो ये मेथड क्या रहेगा आपका, सबसे बेस्ट मेथड है। ठीक है, ये मेथड सबसे बेस्ट रहेगा आपके लिए। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये तो बेसिक क्वेश्चन है, आपको थर्ड प्रोपोर्शनल निकालना है। ये एक नंबर ये है, दूसरा नंबर ये है। इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लो। यहाँ पे जो फर्स्ट नंबर है वो फर्स्ट नंबर क्या है बताओ, एक्स बाई वाई प्लस में वाई बाई एक्स। इसको मैं सिंप्लीफाई करके लिख देता हूँ एक्स वाई एलसीएम, तो क्या आ जाएगा आपका एक्स स्क्वायर प्लस में वाई स्क्वायर। अब बताओ थर्ड प्रोपोर्शनल निकालने का फॉर्मूला क्या होता था, मैंने आपको बताया था सेकंड नंबर का क्या करना है आपको स्क्वायर और डिवाइड करना है किससे, फर्स्ट नंबर से। सेकंड नंबर, सेकंड नंबर ये रहा, इसका स्क्वायर करोगे तो स्क्वायर रूट खत्म हो जाएगा, अपॉन में फर्स्ट नंबर, फर्स्ट नंबर क्या है आपका X square plus Y square upon में एक्स वाई, ये कैंसिल होएगा, एक्स वाई ऊपर चला जाएगा, आंसर कितना आ गया आपका X into Y. X into Y ही इस क्वेश्चन का क्या है आंसर है। तो ये तो बेसिक फॉर्मूले के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन था। अब देखो इसमें क्या कहता है, मैं जितने भी प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं ना, सीजीएल मेंस के अंदर क्वेश्चन आए हुए हैं, सीपीओ में आए हुए हैं, सीएचएसएल में आए हुए हैं, वो सारे के सारे लेके चल रहा हूँ मैं। ठीक है, मैं ये नहीं कर रहा कि आपको बस इजी इजी क्वेश्चन बता के और वो कंसेप्ट खत्म कर दिया। मैं आपको सारे क्वेश्चन कराऊंगा जो हर टीचर ने करवाए हैं अपनी शीट्स के अंदर, जितने भी पेपर के अंदर प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, मैं सारे के सारे क्वेश्चन का कलेक्शन करके और आपको सभी करवाऊंगा, ताकि आप किसी भी बुक से फिर क्वेश्चन लगाओगे ना, आपको कोई भी क्वेश्चन नया नहीं मिलेगा, आपको सारे क्वेश्चन आते हुए होंगे। ठीक है, इसमें कहता है व्हाट इज द सम, आपको सम निकालना है किस किस का, of the mean proportional between 10.8 and 4.8 and third proportional between these two numbers. यानी कि आपको इनका तो मीन प्रोपोर्शनल निकालना है इन दो नंबर का, और इन दो नंबर का थर्ड प्रोपोर्शनल, और फिर दोनों को क्या करना है आपको ऐड करना है। तो बस बहुत आसान क्वेश्चन है। पहले तो आप मीन प्रोपोर्शनल निकालो। मीन प्रोपोर्शनल क्या होगा बताओ, 10.8 इंटू 4.8। आप क्या करो, पॉइंट को हटा दो, पॉइंट को हटाओगे तो ऐसे लिख सकते हो ना आप 48 डिवाइड बाय 10। अब बताओ 10 इंटू टेन, तो इसका नीचे तो स्क्वायर रूट क्या आ जाएगा, 10 आ जाएगा। ऊपर वाले को थोड़ा सिंप्लीफाई कर लो, मैं अगर इसको लिखूँ 36 इंटू थ्री और इसको मैं लिख दूँ थ्री इंटू कितना 16, तो देखो इसका स्क्वायर रूट आ जाएगा ना। 36 का स्क्वायर रूट कितना आ गया 6, इसका कितना आ गया 3 और इसका कितना आ गया 4। तो बताओ आंसर कितना आ गया आपका, छत्तीस छः तीन अठारह, अठारह चौके बहत्तर, बहत्तर को आप 10 से डिवाइड करोगे यानी कि 7.2 आ गया। ठीक है, ये आ गया 7.2।
अब क्या निकाल लो, आप third propotional निकाल लो। third propotional किसका, इन दोनों का। third propotional का फॉर्मूला क्या होता है, सेकंड नंबर का स्क्वायर अपॉन में फर्स्ट नंबर, यानी कि 8। आपको निकालना क्या है, दोनों का सम, यानी कि 8 प्लस में 7.2 यानी 15.2। तो एक ही क्वेश्चन के अंदर आपसे दो दो चीज़ें पूछ ली, mean propotional भी और third propotional भी। तो आजकल एग्जाम में जो क्वेश्चन का ट्रेंड है वो ऐसे ऐसे क्वेश्चन का ही है, क्योंकि एग्जामिनर के पास बहुत कम क्वेश्चन होते हैं आपसे पूछने के लिए। तो वो ये चाहता है कि जितने भी मैं 25 क्वेश्चन पूछ रहा हूँ बच्चे से, उनमें मैक्सिमम कंसेप्ट के बारे में जानकारी ले लूँ, ठीक है। इसलिए एक ही क्वेश्चन के अंदर आपके mean propotional, third propotional वो सब कुछ पूछ लेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कहता है, what is the ratio. इसमें ratio पूछ लिया, किस किस का ratio पूछा है, mean proportional between 8.1 and 3.6 and third proportional of this and this. तो ratio पूछा है, ratio तो बहुत आसान होता है। इनका mean propotional क्या होगा बताओ, 8.1 इंटू 3.6 का mean propotional यही होता है, अपॉन में ratio पूछा है तो डिवाइड कर दो। इनका third propotional क्या होगा बताओ, सेकंड नंबर का स्क्वायर अपॉन में फर्स्ट नंबर, और क्वेश्चन हो गया सोल्व। अब बताओ इसका mean propotional, इसका जो अंडर रूट होता है वो कितना होता है, 0.9, और इसका अंडर रूट कितना होता है 0.6, और ये कितना है आपका 9, और ये 4 ऊपर चला जाएगा, ठीक है। तो ये 9 ये 10 पे कट जाएगा आपका, ये कितने पे कट जाएगा आपका 10 पे। तो इसको लिख दो आप क्या, सिक्स बाय टेन, और ये क्या है फोर बाय टेन, तो कितना आ गया आपका ट्वेंटी फोर बाई हंड्रेड, और 4 पे काटोगे इसको, 4 पे काटोगे तो ये 6, और ये कितना आएगा आपका 25। आपको क्या निकालना था, ratio निकालना था। देखो कहाँ मिस्टेक हुई है, mean propotional निकालना आपको 8.1 और 3.6 का, दोनों को मल्टीप्लाई करके और क्या कर दो इसको डिवाइड कर दो, अंडर रूट निकाल लो। और third propotional सेकंड नंबर का स्क्वायर अपॉन में फर्स्ट नंबर, अ, मैं यहाँ पे 4 लिख गया, यहाँ कितना था आपका 2 था, अपॉन में फर्स्ट नंबर, तो ये कितना आ जाएगा आपका 2 आ जाएगा, ये 2 आ गया तो ये आपका आ जाएगा, कैलकुलेशन में थोड़ी बहुत मिस्टेक हो गई, देखो मैं दोबारा निकाल देता हूँ। 8.1 और 3.6 की मल्टीप्लाई करके इसका निकालो स्क्वायर रूट, और नीचे क्या आएगा आपका स्क्वायर रूट निकालोगे, हाँ ये ठीक है, और 3 का स्क्वायर अपॉन में कितना आएगा आपका 2। अब इसको सोल्व कर लेते हैं, ये कितना आ जाएगा आपका 81, 81 का स्क्वायर रूट कितना आ गया 9, 36 का कितना आ गया 6, और नीचे कितना आएगा 10, और ये 4 और ये 9, ये 4 से 4 कट गया, और ये 24 बाई टेन यानी कि twelve ratio five, twelve ratio five, इनका आपको ratio निकालना था, तो ये ट्वेल्व ratio फाइव आना चाहिए आपका। What is the ratio of the mean proportional between this and this and third proportional of 2 and 3। तो बाकी कैलकुलेशन चेक कर लेना, मेरे से कोई कैलकुलेशन में मिस्टेक हो गई हो, यानी कि mean propotional निकालना होता है हमारे को 2 नंबर का, तो दोनों की मल्टीप्लाई करके और उसका क्या निकालते हैं, स्क्वायर रूट निकालते हैं। स्क्वायर रूट निकाल दिया मैंने 9, और इसका कितना आएगा 6, और नीचे कितना आएगा 10, और अगर मैं निकालूँ इसका third propotional तो कितना आएगा नाइन बाई टू। मैं बार बार सॉरी रियली सॉरी मैं बार बार इसको फोर लिख रहा हूँ, तो ये कितना आएगा, ट्वेल्व बाय टेन आएगा। ट्वेल्व बाय टेन का मतलब क्या आएगा, सिक्स Ratio फाइव। कई बार एक क्वेश्चन में क्या मिस्टेक हो जाती है ना, तो वो दिमाग में नहीं आती, पकड़ में नहीं आती वो मिस्टेक, ठीक है। तो आप कंसेप्ट आप सीख गए कि पेपर के अंदर कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, mean propotional और third propotional को ये मिक्स करके पूछ रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कहता है, What is the ratio of the mean proportional between this and this and third proportional of 5 and 3? Same question है पीछे वाला। तो mean propotional कितना होगा, 1.8 into 3.2 और इसका स्क्वायर रूट, और third propotional क्या होगा आपका, 3 का स्क्वायर यानी कि सेकंड नंबर का स्क्वायर अपॉन में फर्स्ट नंबर। तो इसको सोल्व कर लो। देखो 18 और 32, नीचे इसको क्या कर दो, इसके पॉइंट हटा दिया करो, पॉइंट को हटा दो तो कैलकुलेशन क्या है आसान बन जाती है। और ये क्या होगा 9 और ऊपर जाके ये कितना हो जाएगा 5 हो जाएगा। तो आप इसको क्या करोगे 18 और 32, 18 को लिख दो 9 इंटू टू और 32 तो 32 है ही, और नीचे कितना आ जाएगा आपका 10 और ये 9 है और ये कितना आ गया 5, 5 टू जा। ऊपर देखो 9 का अंडर रूट 3 और ये चौंसठ, चौंसठ का स्क्वायर रूट 8 और नीचे कितना आ गया आपका 18, 3 3 6 जा, तो कितना आ गया आपका 4 Ratio 3। इसका Ratio कितना आ जाएगा 4 Ratio 3। तो बिल्कुल बेसिक कैलकुलेशन है, कैलकुलेशन पे ध्यान दो, आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कहता है, सीजीएल मेंस का क्वेश्चन है ये। Find two numbers such that their mean proportional is 18। उन दोनों नंबर का mean propotional तो 18 है और third propotional क्या है 144 है। तो ऐसे क्वेश्चन को आप ऑप्शन से किया करो। देखो mean propotional कितना है उसका 18 है। मुझे बताओ mean propotional होता क्या है? अगर दो नंबर मान लो ए और बी है तो उसका स्क्वायर रूट होता है, यानी कि 18 दे रखा है, तो यानी कि दोनों नंबर की प्रोडक्ट कितनी आनी चाहिए आपकी 324। तो जिस ऑप्शन में दोनों नंबर की प्रोडक्ट 324 है वही आपका आंसर है, ठीक है। तो देख लो 324 किस में आएगा, 324 आपका जो है 18 का आपको mean propotional दे रखा है कितना 18, 18 का स्क्वायर हो गया 324, तो इसमें 324 आपका किस में आएगा, देखो 36 गुणा में 9 करो, 36 गुणा में 9 करोगे कितना आएगा 324। तो यही आपका एक ऑप्शन है जिसमें दोनों नंबर की प्रोडक्ट कितनी है 324। बाकी देख लो किसी के अंदर भी 324 नहीं है, ना इसकी होगी, इसकी तो हो ही नहीं सकती, ना इसकी हो सकती, तो ये बी ऑप्शन इसका क्या है करेक्ट है। तो बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चंस को ऑप्शन से करो। अगर आप सोचो कि और भी नंबर्स की प्रोडक्ट 324 आती हो तो क्या करें, तब आप third propotional तो दे रखा है ना, तो आप उन दोनों नंबर का क्या निकालो, third propotional. Third propotional क्या होता है बताओ, सेकंड नंबर का स्क्वायर अपॉन में फर्स्ट नंबर। तो देखो 36 इंटू थर्टी सिक्स बाई में 9, 9 फोर जा, ये कितना आ गया 144, और 144 ही आपको गिवन है, यानी कि हमारा ऑप्शन मैच हो गया। तो ऐसा नहीं है कि ऑप्शन से सॉल्व करने में मुश्किल आएगी, आपको पता होना चाहिए कि ऑप्शंस का यूज कैसे किया जाता है, ठीक है। इस तरह से आप बहुत आसानी से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। <clears throat> ये बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है। Third propotional आपको निकालना है 12 और 18 का, तो आंसर क्या आएगा बताओ, सेकंड नंबर का स्क्वायर अपॉन में फर्स्ट नंबर, 6 पे काट दो, 6 थ्री जा 6 टू जा 2 नाइन जा, तो कितना आ गया आपका 27। 27 इस क्वेश्चन का क्या है आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, fourth proportional आपको निकालना है इन तीनों नंबर का। Fourth proportional मैं मान लेता हूँ कितना है, एक्स है। तो बताओ पहले दोनों नंबर्स का जो ratio होगा वही नेक्स्ट दोनों नंबर का ratio होगा। इसको काट दो, थ्री पे काट दो, थ्री पे काटोगे ये आएगा, ठीक है, ट्वेंटी वन, इसको किस पे काटोगे, सेवन पे कट रहा है ये, सेवन नाइन जा, और सेवन पे काटोगे कितना आएगा थर्टीन, और ये नाइन पे कट जाएगा आपका, नाइन वन जा नाइन सेवनटीन, नाइन सेवन जा। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई बताओ, तेरह गुणा में सत्रह, तेरह गुणा में सत्रह, सात तीन इक्कीस, यूनिट डिजिट कितना होगा एक, और एक ही ऑप्शन ऐसा है जिसका यूनिट डिजिट कितना है वन है, तो ये आपका आंसर आ जाएगा। What is the ratio, आपको ratio निकालना है किसका, mean proportional between 4.8 and 10.8 and third proportional between these two numbers. तो ऐसे क्वेश्चन हम दो पहले कर चुके हैं, तो आंसर क्या आएगा बताओ, ratio निकालना है। mean propotional किस किस का, 4.8 और 10.8 का निकाल लो, ये mean propotional होता है। इन दोनों का क्या निकालना है आपको, third proportional, यानी कि सेकंड नंबर का स्क्वायर अपॉन में फर्स्ट नंबर, यही होता है। तो बस इसको सिंप्लीफाई करके जो भी आंसर आएगा आपका वो हो जाएगा। 48 बाई टेन लिख दो इसको, और इसको 108 बाई कितना लिख दो आप, 10 लिख दो, और यहाँ पे इसको मैं काट दूँ, 6 पे कट जाएगा ये, 6 इंटू टू पॉइंट फोर आ जाएगा। इसको सिंप्लीफाई कर लेता हूँ मैं। 48 को मैं लिख दूँ कितना, 24 इंटू टू, इसको लिख दो आप 48 को 24 इंटू टू, और इसको लिख दो आप 2 इंटू फिफ्टी फोर। बस कैलकुलेशन ही करनी है, नीचे 10 6 2.4, तो और ये ऊपर वाले का क्या है आपका अंडर रूट है ही, तो अंडर रूट करोगे तो देखो एक टू बार आ जाएगा। इसमें से आप 24 को क्या लिख दो, 4 इंटू में 6 लिख दो, 4 का अंडर रूट 2 और 6 इंटू फिफ्टी फोर बच गया। 6 को आप लिख दो 3 इंटू में 2 और 54 को आप क्या लिख दो, 6 इंटू में 9, ठीक है, ये आप लिख दो क्या, 6 इंटू में 9, 3 टू जा 6, 6 और 6, एक 6 बार आ जाएगा, 9 का अंडर रूट कितना हो जाएगा 3। सिर्फ आपको कैलकुलेशन करनी है, चाहे आप कैसे भी कर लो, जैसे आपको आसान लगती है। 6 से 6 कैंसिल, ये 2 ये 5 पे कैंसिल हो जाएगा, ऊपर कितना बच गया आपका 6 और नीचे कितना आ गया 12, नीचे कितना आ जाएगा 12, यानी कि 1 ratio टू। सिर्फ कैलकुलेशन करनी है, जैसे आपको अच्छी लगती है वैसे कैलकुलेशन आप कर सकते हो, ठीक है, और कोई फॉर्मूला है नहीं इसका। बार बार वही क्वेश्चन है, आपको निकालना है ratio निकालना है किस किस का, fourth proportional of these three numbers and mean proportional of these two numbers. तो पहले तो आप इनका fourth proportional निकालो। देखो तीन चार नौ और एक्स, fourth proportional मैंने एक्स मान लिया, तो बताओ इन दोनों नंबर का ratio क्या है, तीन ratio चार, तो इनका भी क्या होना चाहिए तीन ratio चार, तीन की वैल्यू कितनी है नौ, तो चार की वैल्यू कितनी होगी बारह, यानी कि पहले क्वेश्चन का आंसर तो कितना आ गया बारह। और mean propotional कितना होता है बताओ इनका, इन दोनों की मल्टीप्लाई करके और स्क्वायर रूट निकाल दो, यानी कि कितना आ जाएगा फोर्टीन। तो ratio निकालना है आपको, ratio कितना आ गया बताओ ट्वेल्व डिवाइड बाय फोर्टीन, यानी कि six ratio seven, six ratio seven इस क्वेश्चन का क्या है आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें वही क्वेश्चन आ गया जो मैंने आपको शॉर्टकट बताया था। What should be subtracted from each of the numbers this so that the remainders may be proportional, कि इनमें से क्या संख्या घटाऊं कि नई जो संख्याएँ आएगी चारों वो प्रोपोर्शनल हो जाए, समानुपातिक हो जाए। तो वहाँ पे मैंने दो क्वेश्चन कराए, क्या ऐड करें, यहाँ पे क्या आ गया, क्या सब्ट्रैक्ट करें। तो चाहे एडिशन हो चाहे सब्ट्रैक्शन हो कोई फर्क नहीं पड़ता, एक ही मेथड मैं आपको करवाने वाला हूँ। देखो वो मेथड क्या रहेगा, मैंने आपको क्या बताया था वो मेथड देखो, इन दोनों का डिफरेंस निकालो कितना आ गया 17, इन दोनों का डिफरेंस निकालो कितना आ गया 24, इन दोनों का क्या है डिफरेंस निकालो, चौवन और इकहत्तर का डिफरेंस कितना होता है 17 और पिचहत्तर है और ये निन्यानवे, डिफरेंस चौबीस। अच्छा ये कट तो रहे नहीं, इनका क्या है Ratio यही आ गया। अब मैंने क्या बताया था इसके बाद अब फर्स्ट और third टर्म को फोकस करो, इन दोनों टर्म को, इसकी मल्टीप्लाई 17 की मल्टीप्लाई इससे करो और 54 की मल्टीप्लाई इससे करो। देखो जहाँ पे थोड़ी बहुत कैलकुलेशन आ जाएगी, क्वेश्चन थोड़ा सा कैलकुलेटिव हो जाएगा, मतलब कि 10 सेकंड की बजाय 20 सेकंड ले लेगा, बस इससे ज़्यादा नहीं हो सकता, ठीक है। इन दोनों का डिफरेंस कितना है बताओ, सात यूनिट, यानी कि सात यूनिट की जो वैल्यू है वो कितनी होगी बताओ, इन दोनों का डिफरेंस 17 इंटू फिफ्टी, सेवेंटी फाइव और 54 इंटू ट्वेंटी फोर, मैं मल्टीप्लाई कर देता हूँ 54 इंटू ट्वेंटी फोर बारह सौ छियानवे, और 75 की मल्टीप्लाई मैं कर रहा हूँ किससे, 17 से, 75 इंटू सेवनटीन करोगे बारह सौ पिचहत्तर। इन दोनों का डिफरेंस कितना आ गया 21, सात यूनिट की वैल्यू 21 आ गई, तो बताओ एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी 3, एक यूनिट की वैल्यू 3। और मैंने कहा था जो एक यूनिट की वैल्यू होती है वही ऐसे क्वेश्चंस का आंसर होता है। इससे बेस्ट मेथड आपको कहीं नहीं मिलेगा इन क्वेश्चंस को सोल्व करने का। थोड़ी थोड़ी कैलकुलेशन करनी है और आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। बताओ 17 की मल्टीप्लाई 75 से और इसकी मल्टीप्लाई इससे करके डिफरेंस ही तो निकालना है, और ये डिफरेंस भी बिल्कुल एक इंटीजर आएगा, ठीक है, एक नेचुरल नंबर आएगा, बिल्कुल छोटी सी कैलकुलेशन है, आंसर आ जाएगा आपका। अब देखो इस क्वेश्चन में देखो जहाँ पे अगर बच्चे सोचते हैं कि हम ऑप्शंस का यूज कर लेंगे, वो बच्चे यहाँ पे क्या है फेल हो जाएँगे, क्योंकि ऑप्शंस का यूज आप यहाँ पे कर ही नहीं पाओगे। यहाँ पे कहता है if x is subtracted from each of the numbers, अगर इन चारों नंबर में से x को सब्ट्रैक्ट कर दें तो वो नंबर क्या हो जाते हैं, Proportion में हो जाते हैं। इसका मतलब पीछे वाला क्वेश्चन ही है कि आपसे पूछा गया है कि बताओ x क्या होगा कि इसको सब्ट्रैक्ट करने पर ये चारों नंबर क्या हो जाए, प्रोपोर्शनल हो जाए। What is the mean proportion between this and this. अब आपसे तो mean proportion पूछा गया है, तो मेरे को बताओ जो ये ऑप्शंस गिवन है ये x की वैल्यू थोड़ी है, ये इन दोनों नंबर के बीच का जो mean proportion है ये तो उसकी वैल्यू है, तो फिर x की वैल्यू इसमें आप निकाल ही नहीं सकते ऑप्शन से, तो फिर क्या होगा, फिर हमारा बेसिक मेथड होगा। फिर मैं कहता हूँ अपना बेसिक मेथड पे आ जाओ जो बिल्कुल आसान है, और ये सबसे टफ क्वेश्चन माना जाता है, बच्चे इस क्वेश्चन को सबसे टफ समझते हैं। अब मैं देखो कितनी आसानी से इसको आपको सोल्व करके दिखाता हूँ। इन दोनों का डिफरेंस निकालो 16, इन दोनों का डिफरेंस निकालो कितना 24। मैंने कहा था इनका Ratio निकाल दिया करो, Ratio कितना आ गया इनका टू Ratio थ्री आ गया, टू Ratio थ्री। अब मैंने क्या बताया था, डिफरेंस निकालने के बाद पहली टर्म को और तीसरी टर्म को फोकस करो, इन दोनों की मल्टीप्लाई करो, इन दोनों की मल्टीप्लाई करो, इनका डिफरेंस कितना बताओ एक यूनिट का, एक यूनिट का डिफरेंस, और ये कितना, बत्तीस दूनी चौंसठ और तेईस तिया उनहत्तर, यानी उनहत्तर में से चौंसठ कटाओगे कितना आएगा पाँच। और जो एक यूनिट की वैल्यू होती है वही मैंने आपको बताया था क्या होता है, वही तो एक्स होता है। तो एक्स देखो मैंने कितनी आसानी से निकाल दिया पाँच। अब एक्स निकल गया तो क्वेश्चन हो गया खत्म। अब आपको इनका क्या निकालना है, mean propotional. Mean propotional क्या होता है बताओ, दोनों नंबर की मल्टीप्लाई करके और उसका क्या निकालना होता है आपको, स्क्वायर रूट। एक्स की जगह पाँच रख दो, ये कितना बच गया नौ, और पाँच तीन पंद्रह और एक सोलह, सोलह और ये कितना आएगा तीन गुणा में चार यानी कि बारह। बारह ही इस क्वेश्चन का आंसर है। कितनी भी शॉर्ट ट्रिक सीख लेना, लेकिन यही सबसे बेस्ट मेथड है और ये सबसे टफ क्वेश्चन है, और इस टफ से टफ क्वेश्चन को भी आप 25 से 30 सेकंड के अंदर सोल्व कर सकते हो, ठीक है। तो किसी कॉन्सेप्ट पे बेस्ड अगर जो सबसे टफेस्ट क्वेश्चन एग्जाम में आता है वो भी आप बिल्कुल ईजिली इजी कैलकुलेशन से 25-30 सेकंड में कर पा रहे हो तो इससे अच्छी बात कोई नहीं है, ठीक है। तो पेपर में अगर इतना क्वेश्चन आता तब भी ये कामयाब है मेथड, अगर इससे आगे ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा तब तो ये मेथड बेस्ट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अब ऐसे क्वेश्चन मैं और करवा रहा हूँ आपको। ये क्वेश्चन देखो, वही क्वेश्चन है, एक्स को आप सब्ट्रैक्ट कर दो इन चारों नंबर में से तो वो क्या बन जाते हैं, प्रोपोर्शनल बन जाते हैं। तो बताओ mean propotional क्या होगा इन दोनों नंबर का। फिर वही क्वेश्चन आ गया, ट्वेंटी, थर्टी सेवन, फिफ्टी फोर और वन जीरो फाइव। आप क्या करो, पहले दोनों नंबर का डिफरेंस निकालो, इन दोनों नंबर का डिफरेंस निकालो, इनका क्या निकाल लो, ratio. मैं कहता हूँ कैलकुलेशन पेपर में मुश्किल आएगी नहीं, इनका क्या निकाल लो, ratio निकाल लो। फिर क्या करते हो, फर्स्ट टर्म को और थर्ड टर्म को कंसीडर करो, इन दोनों का डिफरेंस कितना बताओ, दो यूनिट, इन दोनों का डिफरेंस कितना, दो यूनिट। अब यहाँ पे डिफरेंस निकालो, बीस तीय साठ और चौवन को एक से करोगे चौवन, यानी कि साठ माइनस चौवन कितना आ गया, छः। एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई, तीन। और जो ये एक यूनिट की वैल्यू होती है ना, यही आपकी क्या होती है, एक्स की वैल्यू होती है। यानी कि इन चारों नंबर में से अगर आप तीन तीन माइनस कर दोगे तो जो बाकी बचे हुए नंबर है वो क्या हो जाएंगे, Proportion में हो जाएंगे, ठीक है। तीन आ गया। अब एक्स की वैल्यू जब आ गई तो मुझे बताओ इनका mean propotional निकालना कितना मुश्किल है। आंसर क्या होएगा बताओ, mean propotional क्या होता है, दोनों नंबर की मल्टीप्लाई करके और इसका क्या कर दो, स्क्वायर रूट कर दो। एक्स की वैल्यू कितनी, तीन, सात तीन इक्कीस, इक्कीस में से पाँच गए सोलह और चार, सोलह चौके चौंसठ, आठ, आठ ही इस क्वेश्चन का क्या है, आंसर है, ठीक है। तो ये देखो सबसे टफ क्वेश्चन जो है वो मैं आपको बिल्कुल आसानी से सोल्व करके दिखा रहा हूँ, और स्टूडेंट्स को इस कॉन्सेप्ट के अंदर यही क्वेश्चन सबसे टफ लगते हैं, लेकिन आज के बाद आपको ये क्वेश्चन आसान लगेंगे। तो मैंने ये जितने भी क्वेश्चन बनते हैं mean proportional, third proportional, fourth proportional और जो प्रीवियस ईयर के अंदर जो जिस पैटर्न के ऊपर आजकल क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो मैंने ये सारे आपको करवा दिए हैं, ठीक है। तो ये मैंने टाइप वन के अंदर इंक्लूड किए हैं आपको प्रोपोर्शनल वाले क्वेश्चन। अब टाइप टू के अंदर मैं आपको क्रॉस प्रोडक्ट मेथड कराऊंगा और फिर वो मेथड करने के बाद फिर हम जितने भी ratio and proportion के अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन होते हैं फिर हम वो सारे पढ़ेंगे, ठीक है। लेकिन उसके अंदर सब में यूज क्या होगा आपका, क्रॉस प्रोडक्ट मेथड, जो मैं कल आपको करवाने वाला हूँ नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, वो सबसे इंपॉर्टेंट है। मैं कहता हूँ जितने भी टफ क्वेश्चन आपको ratio Proportion के लगते हैं ना, मैं लगभग उन सभी तरह के क्वेश्चंस को आपको क्रॉस प्रोडक्ट मेथड से सोल्व करूंगा और बहुत ही आसानी से, ना कोई ज़्यादा कैलकुलेशन होगी, ना आपको क्वेश्चन टफ लगेगा। जो क्वेश्चन आपको टफ लगते थे मैं उनको आसान मेथड से आपको सोल्व करवाऊंगा, ठीक है। तो आज के लिए हम इतना ही रखते हैं। Thanks for watching this video, see you in the next lecture, till then bye bye, take care.